तो हम अभी तीसरा पार्ट में देख रहे हैं surface area and volume of solids के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं जो आपकी बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है। हम लोग फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कर चुके हैं, अब हम 61 से आगे करेंगे। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के व्यू से। चलिए बिना लेट किए हुए स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो क्वेश्चन नंबर 61 आपका बोल रहा है क्या कि 61 आपका बोल रहा है कि the radii of the base of a cylinder and a cone are in the ratio. जो रेडियाई है सिलेंडर का और कोन का, उसका जो रेडी आपका रेशियो है वो आपका क्या थ्री इज टू फोर है। If they have their heights in the ratio, उसके हाइट के रेशियो जो है वो टू इज टू थ्री है। The ratio between their volume, तो आपके वॉल्यूम का रेशियो क्या होगा वो निकालना है। तो ये मानते हैं आपका सिलेंडर है, ये आपका सिलेंडर है और ये आपके जो है वो क्या कोन है। ठीक, तो कोन का अगर आपका सिलेंडर का सिलेंडर का सिलेंडर का आपका जो रेडियस है आर वन मान लेते हैं, आर वन आपका जो क्या मान लेते हैं आपका थ्री आर हो जाएगा, क्योंकि रेशियो में तो आपका जो कोन का रेडियस हो जाएगा वो मान लेते हैं आर टू, कोन का जो है वो क्या हो जाएगा फोर आर हो जाएगा। ठीक, आप बोलता है कि हाइट जो हो जाएगा एच वन मानते हैं किसका सिलेंडर का, तो एच वन आपका क्या हो जाएगा टू आर, टू आर हो जाएगा, सॉरी टू एच होगा, टू एच मानते हैं, टू एच मानते हैं। तो आपके, आपके जो कोन का आपका हाइट हो जाएगा, कोन का एच टू मानते तो आपका हाइट का कोन क्या हो जाएगा थ्री एच हो जाएगा। मीन्स कि आपका रेडियस का जो रेशियो दिया हुआ है थ्री टू फोर, अगर आपका रेडियस ऑफ सिलेंडर अगर आपका थ्री आर है तो रेडियस ऑफ कोन क्या हो जाएगा फोर आर हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह आपका हाइट का अगर height of cylinder two H है तो हाइट ऑफ कोन क्या हो जाएंगे आपके थ्री एच हो जाएंगे। ठीक, तो ये हो गया। तो हमें क्या निकालना है, रेशियो निकालना है किसके किसके बीच में, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर और वॉल्यूम ऑफ कोन के बीच में। तो volume of cylinder, volume of cylinder by क्या हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ कोन हो जाएगा, is equal to volume of cylinder क्या जानते हो पाई आर, आर क्या है आर वन का स्क्वायर एच वन हो जाएगा, बाय, बाय क्या हो जाएगा one by three pi, pi होगा आर टू स्क्वायर, कौन का क्या रेडियस आर टू है, R two square into H two, यही होता है ना। पाई से पाई क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, आर वन के जगह पे क्या रखेंगे थ्री आर का होल स्क्वायर रखेंगे भाई, इंटू एच वन के जगह पे क्या रखेंगे एच वन की जगह पे टू एच रखेंगे, by one by three into R two के जगह पे क्या रखेंगे फोर आर रखेंगे, फोर आर का स्क्वायर इंटू इंटू क्या हो जाएगा एच टू के जगह पे क्या रखेंगे एच टू के जगह पे थ्री एच रखेंगे। तो थ्री से थ्री कैंसिल, एच से एच कैंसिल, आर से आर कैंसिल, तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन by nine into two by sixteen हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो टू एट जा आपका क्या आ गया, nine is to eight, nine by eight आ गया। मीन्स कि volume of cylinder, volume of cylinder is to volume of cone क्या हो जाएगा, नाइन इज टू एट होगा, नाइन इज टू एट होगा। कहीं दिख गया ऑप्शन आपका ए दिख रहा है, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नाइन इज टू एट आपका आंसर हो जाएंगे। तो सॉल्व करने का बहुत ईजी था, बस रेडियस अगर रेशियो में दिया हुआ है तो अगर जितना रेशियो दिया हुआ वो रेशियो कर दो आर मान लो, तो थ्री आर हो जाएगा आपका सिलेंडर का, और कोन का क्या हो जाएगा रेडियस फोर आर हो जाएगा। हाइट में उसी तरह आपका हाइट ऑफ सिलेंडर क्या हो जाएगा टू आर, और आपका हाइट ऑफ कोन क्या हो जाएगा थ्री एच हो जाएगा। बाकी आपके वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर पता है फॉर्मूला, उसमें जाके रख देंगे आर और एच, और उसी तरह वॉल्यूम ऑफ कोन का पता है फॉर्मूला, उसमें जाके रख देंगे आर एच। बस उसके बाद आप रेशियो निकाल दोगे तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर पहले आया तो वॉल्यूम, ठीक है, सिलेंडर पहले आया तो सिलेंडर पहले रखना और आप कोन बाद में रखना, नहीं गलत हो जाएगा। ठीक है, जैसे आपका दिया हुआ वैसे ही आपको रेशियो भी रखना है। ठीक, तो ये ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं आगे question number sixty two. Question number sixty two बोलता है, क्या बोलता है कि a metallic cylinder of radius आठ centimetre and height two centimetre is melted and converted into right circular cone of height 6 centimeter. Radius of the base of the cone is. क्या बोला गया कि एक सिलेंडर था, ठीक है, मेटालिक सिलेंडर था, उसको मेल्ट किया गया, कितना रेडियस जो है आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, और आपका जो हाइट था वो कितना दो सेंटीमीटर, वो किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, मेल्ट करके किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, आपका कोन बना दिया जाता है। क्या बना दिया जाता है, कोन बना दिया जाता है, राइट सर्कुलर कोन, जिसका हाइट हो गया कितना सिक्स सेंटीमीटर। तो पूछ लिया गया कि रेडियस क्या होगा भाई, इसका रेडियस, तो वॉल्यूम क्या होगा, volume of cylinder is equal to volume of cone, क्योंकि आपके वॉल्यूम ये आपका अनचेंज रहता है, चेंज नहीं होता है। अगर आप कन्वर्ट कर रहे हो तो वॉल्यूम आपका कांस्टेंट होता है। तो volume of cylinder is equal to क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ कोन होगा सर, वॉल्यूम ऑफ कोन होगा। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या हो जाएगा, pi r square h is equal to क्या हो जाएंगे, volume of cone one by three pi pi capital R का स्क्वायर, ठीक है, इंटू कैपिटल एच, क्योंकि हाइट ऑफ कोन क्या है, कैपिटल एच है। अब आगे क्या करना है, देखिए आगे जो करना है, पाई से पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। वैसे कि आपके जो हो जाएंगे आर जो आपका ये थ्री क्या इधर आ जाएगा, three into r square, r का क्या हो जाएगा एट इंटू एट हो जाएगा, इंटू एच कितना है, एच आपका टू सेंटीमीटर दो हो जाएगा, is equal to r square. आपके क्या रेडियस तो निकालना है भाई, रेडियस तो निकालना है, तो आर स्क्वायर रहने दो, इंटू एच कितना है आपका सिक्स सेंटीमीटर है।
तो ए थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, कट गया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स आपका कट गया। तो आर स्क्वायर जो हो गया, आर स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, एट स्क्वायर हो जाएगा। तो आर आपका क्या हो गया, एट सेंटीमीटर हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, एट सेंटीमीटर। कोई दिखा, कोई दिखा, दिख गया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो बस ए वाला आपका बहुत इजी से बनेगा। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर और वॉल्यूम ऑफ कॉन क्या करना है, इक्वल कर देना। दो अगर कन्वर्ट कर रहा है वो दोनों इक्वल कर देना है, वॉल्यूम इक्वल होते हैं जब कन्वर्जन होता है तो, ठीक है। बाकी ये आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 क्या बोलता है सर, कि 63 बोलता है कि height of the conical tent, conical tent है, टेंट बनाते हुए देखा ना तो कहीं पे कोनिकल, कोनिक कैसा कोन जैसा टेंट बना हुआ है, जिसका हाइट कितना 14 सेंटीमीटर है और इट्स फ्लोर एरिया, जो इसका फ्लोर एरिया है वो कितना 346.5 मीटर स्क्वायर है। तो आपका जो होगा हाउ मच कन्वास, मीन्स कि कितना कपड़ा उसको लगेगा बनाने में, 1.1 मीटर वाइड है, will be a required for it. तो इसके रिक्वायर्ड कितने होंगे, वाइड तो पता है, आपका ब्रेथ पता चल गया, क्या निकालना है, लेंथ निकालना है, क्या निकालना है, लेंथ निकालना है, कितना लंबा कपड़ा जरूरत होगा उसको कवर करने के लिए। तो आप देखो क्या हो गया, ये मानो आपका कोन है, टेंट इसी तरह होता है ना, टेंट इसी तरह होता है। तो यहाँ से आपका यहाँ लगा दिया, तो नीचे वाला एरिया में तो नहीं लगाएगा, खाली कहाँ कपड़ा ये जो है कर्व Surface Area में लगाएगा। कौन के कर्व सरफेस, ये तो खुला रहेगा ना एरिया, ये एरिया खुला रहेंगे, और ये एरिया में टोटल एरिया में कर्व Surface Area में क्या होगा, कन्वास मतलब कि कपड़ा लगाया जाएगा, जिसका विड्थ कितना है कपड़ा का 1.1 मीटर है। तो कर्व Surface Area निकालने के लिए तो पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, फ्लोर का एरिया दे दिया हुआ है, तो फ्लोर एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ बेस दे दिया हुआ है, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। और आपका हाइट, कोनिकल हाइट का जो टेंट का हाइट है कितना, आपका 14 मीटर दिया हुआ है, ठीक। तो पाई आर स्क्वायर आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, 346.5 मीटर स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, पाई, पाई को क्या रखेंगे, 22.7, 22 by seven into R square रखेंगे। यहाँ से आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद जो आपका आर आएगा, आपका आर जो आएगा सर, आपका जो आर आएगा वो आर स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, 346.5, पॉइंट को हटाएंगे तो 5 क्या हो जाएगा, नीचे 10 आएगा, इंटू सेवन बाई क्या आ जाएगा, ट्वेंटी से टू आएगा। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो सॉल्व करने के बाद, सॉल्व जब करोगे इसको, इसको सॉल्व जब कीजिएगा तो आपका आर स्क्वायर जो आर है, आर है सर कितना, seven twenty one by two metre आएगा, कितना, twenty one by two metre आएगा, twenty one by two metre आएगा। इसको सॉल्व करके देखना कैलकुलेशन करके तो क्या आएगा, twenty one by two metre आ जाएंगे। तो रेडियस आपका पता चल गया, रेडियस ऑफ द कॉन पता चल गया और आपका हाइट पता चल गया। तो आपको क्या निकालना है, कर्व Surface Area पहले निकालना है ना, तो कर्व Surface Area तो एल तो निकालना पड़ेगा। तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root सैलेंट हाइट बराबर under root H square plus R square. तो under root H square, H square कितना है भाई, एच आपका कितना फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस आर कितना है ट्वेंटी वन बाई टू का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा, ट्वेंटी वन बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। आप आगे सॉल्व करते हैं तो आगे अगर सॉल्व करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, यहाँ से under root one nine six plus plus four forty one by four आएगा। इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आपके टोटल जो आएंगे वो बारह सौ पच्चीस बाई चार आएगा। बीस की इसका अंडर रूट जब लोगे तो कितना आ जाएगा आपका पैंतीस बाई टू आ जाएगा, पैंतीस बाई टू मीटर आ गया, पैंतीस बाई टू मीटर क्या आ गया आपका, आप थर्टी फाइव बाई टू क्या आ गया मीटर आपका सैलेंट हाइट आ गया। तो कर्व Surface Area क्या होता है, पाई आर एल होता है सर, पाई आर एल होता है। अब यहाँ से पाई क्या हो जाएगा twenty two by seven into, into R कितना है ट्वेंटी वन बाई टू है, इंटू आपके एल कितना है थर्टी फाइव बाई टू है। ये सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और टू एलेवन जा ए हो गया। अब इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो कर्व Surface Area आपका जो आएगा सर, कर्व Surface Area जो आएगा आपका क्या आ जाएगा, curve surface area five seven, five seven seven, five hundred seventy seven point five आपका मीटर स्क्वायर आ जाएगा। मीन्स कि कर्व Surface Area बराबर क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ कन्वास हो जाएगा। इतना आपका कपड़ा का जरूरत पड़ेगा, एरिया ऑफ कन्वास इसके बराबर हो जाएगा। मीन्स कि यही कर्व Surface Area में लगाना था ना, तो कर्व Surface Area बराबर क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ कन्वास। तो एरिया ऑफ कन्वास कितना हो गया आपके five seven seven point five. क्या होता है area of canvas, length into breadth. तो ब्रेथ हमको पता है कितना, one point one five, one point one metre. तो five seven seven point five is equal to L into one point one, ये हो गया। तो एल इज इक्वल टू यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, five seven seven point five by one point one लिखेंगे। इसको जब सॉल्व कीजिएगा सर, तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आपका आएगा ए वन, ए पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया, ए आपका एलेवन, एलेवन फाइव जा, फिर टू जा, फिर फाइव, मतलब पाँच सौ पच्चीस मीटर आ जाएगा। जो लेंथ ऑफ कन्वास आपका चाहिए, कितना कन्वास चाहिए आपका, पाँच सौ पच्चीस मीटर लंबा चाहिए। कितना, पाँच सौ पच्चीस मीटर लंबा चाहिए। ऑप्शन क्या हो जाएंगे, बी हो जाएंगे। तो एरिया ऑफ बेस से हम क्या रेडियस निकाले, रेडियस और हाइट से सैलेंट हाइट निकाले, सैलेंट हाइट से हम क्या निकालना होगा, कर्व Surface Area निकालना होगा। कर्व Surface Area से निकालने के बाद क्या एरिया ऑफ कन्वास कर देंगे, जिसका विड्थ दिया हुआ, वहां से हम क्या करेंगे, लेंथ ऑफ कन्वास निकाल लेंगे। लेंथ ऑफ कन्वास क्या आ जाएगा, पाँच सौ पच्चीस मीटर हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका बोलता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, बोलता है कि the diameter of sphere is fourteen centimetre, its volume is. ये बहुत इजी क्वेश्चन है, सबसे इजी क्वेश्चन है। क्या लिखा आपके डायमीटर, स्पेयर का डायमीटर दे दिया है, कितना दे दिया है आपका, 14 सेंटीमीटर दे दिया हुआ है। तो रेडियस क्या हो जाएगा, डायमीटर बाय टू हो जाएगा। मीन्स कि आपका क्या हो जाएगा, fourteen by two, fourteen by two हो जाएगा, कितना आ जाएगा, सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। आप क्या निकालने बोला, Volume ऑफ स्पेयर। तो Volume ऑफ स्पेयर का फॉर्मूला क्या होता है, four by three pi r cube, four by three, four by three pi r cube होता है। आप four by three, four by three into, into four by three into pi क्या हो जाएगा, twenty two by seven, twenty two by seven into r को क्या रखेंगे, सेवन का क्यूब, तो seven into seven into seven, ठीक है, ए सेवन, तो एक सेवन से एक सेवन कैंसिल और आपका ए थ्री, थ्री बच गया ना, तो इसको आप सॉल्व करना होगा आपको बाईस चौक अट्ठासी, अट्ठासी इंटू उनचास बाई क्या होगा, तीन होगा, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका 64 का जो आंसर हो जाएगा वो आपके कितना आ जाएँगे, 14। यहाँ से जब सॉल्व करोगे तो fourteen thirty seven, fourteen hundred thirty seven is to one by three, ठीक है, fourteen thirty seven is to one by three, ये आपका, आपका आ जाएगा ये, ठीक है। तो आपका क्या दिख रहा है, आपका ऑप्शन सी दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो Volume ऑफ स्पेयर निकालना बहुत ईजी था, आगे कैलकुलेशन करके चलो ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। आप चलते हैं 65। 65 बोलता है सर, 65 का क्वेश्चन बोलता है the ratio between volume of two spheres is eight is to twenty seven, तो what is the between their surfaces area. बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ईजी, ऐसा क्वेश्चन अभी जस्ट ऊपर सॉल्व किए कि ये आपका दो स्पेयर है, एक स्पेयर एस वन मान लेते हैं और दूसरा स्पेयर एस टू मान लेते हैं, ठीक है। तो इसके Volume, अगर आपका Volume इसका मान लेते हैं आपका V one by V two, V one by V two कितना दिया हुआ है आपका ए, इसका मान लेते हैं रेडियस क्या है आर वन है और इसका क्या मान लेते हैं आर टू है। तो यहाँ से आप निकालोगे तो क्या निकलेगा, four by three pi r one का cube by four by three pi sphere two का क्या है are to का क्यूब हो जाएगा। तो फोर पाई से four pi cancel is equal to कितना हो जाएगा आपका एट बाई ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। मीन्स कि यहाँ से क्या लिखेंगे आप, R one by R two का whole cube, whole cube eight का किसका क्यूब होता है टू का, और ट्वेंटी सेवन किसका होता है थ्री का, तो टू बाई थ्री का क्या करेंगे क्यूब लिखेंगे। यहाँ से R by R one, R one by R two जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा टू बाई थ्री होगा, क्या हो जाएगा टू बाई थ्री होगा। अब जो है क्या निकालना है Surface Area, तो surface area of sphere one, surface area of sphere one By surface area, surface area of sphere two क्या हो जाएगा, क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो four pi R one square by क्या हो जाएगा four pi R two square, four pi R two square हो जाएंगे। तो फोर पाई से फोर पाई आपका क्या हो जाएगा cancel, R one by R two का क्या हो जाएगा whole square, R one by R two का क्या हो जाएगा whole square, R one by R two अभी जस्ट निकाले क्या two by three, two by three का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर हो जाएगा सर, होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ जाएगा फोर बाई नाइन, कोई दिख रहा है four is to nine, four is to nine दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका क्या ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो इस तरह से आपको निकालना था, वॉल्यूम के रेशियो से हमको रेडियस का रेशियो निकाल लेना था, रेडियस के रेशियो से हम Surface Area का रेशियो निकाल लेंगे। तो इस तरह से आपको बनाना था, समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिक्सटी सिक्स है। सिक्सटी सिक्स बोलता है क्या, a hollow metallic sphere with external diameter eight centimetre and eternal internal diameter 4 centimeter is melted, is melted and molded, molded into a cone way having radius, radius 4 centimeter. कितना radius 4 centimetre, height of the cone क्या होगा। तो ऐसा क्वेश्चन सिमिलर क्वेश्चन ऊपर में आया था, आप बना के देखना इसका क्वेश्चन प्रैक्टिस आपका आपका जो ठीक है, ऐसा क्वेश्चन हम प्रैक्टिस करवाए हैं तो ये क्वेश्चन आप बना सकते हो। सिमिलर एकदम सेम क्वेश्चन आ चुका है। तो क्या हो जाएगा वॉल्यूम, क्या बोला आपके 66 का जो बोला गया है कि वॉल्यूम जो है वो क्या है, volume external volume is equal to क्या हो जाएगा आपके जो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, क्या बोला है आपके होलो मेटालिक स्फीयर खाली बोल दिया, वहां पे क्या स्फेरिकल सेल था, मेटालिक स्फेरिकल सेल। तो आप देखो क्या बोला गया है यहाँ पे, ये स्फीयर आपका होलो स्फीयर है, मीन्स कि अंदर में खोखला है, तो मीन्स कि इसका जो एक्सटर्नल डायमीटर कैपिटल डी जो है, कैपिटल डी जो है कितना 8 सेंटीमीटर है, मीन्स कि आपका एक्सटर्नल जो रेडियस हो जाएगा कितना 4 सेंटीमीटर हो जाएगा। और या अगर आपका इंटरनल डायमीटर जो स्मॉल डी कितना है 4 सेंटीमीटर, तो आपके स्मॉल जो इंटरनल रेडियस है क्या हो जाएगा 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब इसको क्या करता है कन्वर्ट कर दिया जाता है किसमें, आपका कोन में कन्वर्ट कर दिया जाता है। किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है कोन में। कोन में कन्वर्ट करने के बाद क्या होता है रेडियस जो होता है, रेडियस बता दिया गया है, रेडियस कितना 4 सेंटीमीटर है। तो पूछा कि हाइट कितना होगा, हाइट कितना होगा। तो आपके जो volume of hollow metallic sphere जो होगा, टोटल मटेरियल जो कितना से बना हुआ वॉल्यूम, ये क्या हो जाएगा वॉल्यूम जो होगा वॉल्यूम ऑफ होलो स्फीयर क्या हो जाएगा volume of external minus volume external sphere minus volume of internal sphere. ये जो आपको खाली क्या बचेगा मेटल वाला बचेगा, खाली ये वॉल्यूम बच जाएगा, ये वाला वॉल्यूम आपका बच जाएगा, ये वाला वॉल्यूम आपका बच जाएगा। मीन्स कि इंटरनल और external, volume of external minus volume of internal कर देंगे तो ये आपका क्या बच जाएगा, आपका वॉल्यूम ऑफ मटेरियल बच जाएगा। ठीक, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू आपका किसके बराबर हो जाएगा, ये आपके वॉल्यूम ऑफ कोन बराबर हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ कोन हो जाएगा। क्योंकि volume of cone, volume of hollow sphere को कन्वर्ट कर रहे हैं ना, तो वॉल्यूम ऑफ एक्सटर्नल स्फीयर इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा four by three pi capital R cube minus four by three pi small R cube हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, one by three pi, pi इसका क्या आर मान लो, इसका कैपिटल आर है, इसको कैपिटल एच मान लो, तो क्या हो जाएगा, इसका कोन मान लेते हैं, कोन का स्क्वायर पाई आर कोन का स्क्वायर इंटू एच, ये हो गया। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, four by three pi common ले लेते हैं, four by three pi common ले लेते हैं। अब आर क्यूब की जगह पे क्या रख देंगे, फोर का क्यूब रखेंगे, फोर का क्यूब माइनस और टू का क्यूब, स्मॉल आर की जगह पे क्या रखेंगे, टू का क्यूब करेंगे, टू है आर स्मॉल आर तो आर क्यूब तो टू क्यूब हो जाएगा, is equal to one by three, one by three pi R, जो आपका रेडियस ऑफ कोन कितना है, फोर है, फोर का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। हाइट ऑफ कोन, तो यहाँ से एक स्क्वायर से फोर का स्क्वायर से फोर कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, आपके जो बचे चार सौ सोलह, सोलह चौक चौंसठ, चार का क्यूब चौंसठ माइनस क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर एच होगा। अब एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर में एट गया तो फिफ्टी सिक्स, और इधर एच मल्टीप्लिकेशन में उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवीजन में, तो आपके क्या हो जाएगा, चौदह चौक फोर्टीन फोर जा क्या हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स होता है, तो फोर्टीन सेंटीमीटर आपका आ गया। जो हाइट ऑफ कोन हो जाएगा वो फोर्टीन सेंटीमीटर होगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। तो ये भी आपका बहुत ईजी था। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिख रहा है, आपका है क्या, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। सिक्सटी सेवन बोलता है क्या, a metallic cone having base radius two point one centimetre. एक मेटालिक कोन है जिसका बेस रेडियस कितना 2.1 सेंटीमीटर है और हाइट कितना 8.4 सेंटीमीटर है, is melted and moulded into a sphere. एक कोन है, कोन का रेडियस कितना है आपका 2.1 सेंटीमीटर है, 2.1 सेंटीमीटर है। हाइट जो है कितना, हाइट जो है 8.4 सेंटीमीटर है, हाइट आपका 8.4 सेंटीमीटर है। ठीक, आप जो इसको किसमें चेंज कर दिए, इसको जो चेंज कर दिए किसमें, स्पेयर बना दिए। क्या बना दिए, स्पेयर बना दिए। तो आप पूछा रेडियस ऑफ स्पेयर क्या होगा, वो निकालना है। तो वॉल्यूम यहाँ पे कन्वर्जन है, तो volume of cone equal to क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ स्पेयर हो जाएगा भाई। वॉल्यूम ऑफ कोन बराबर क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ स्पेयर होगा। तो यहाँ से आप फार्मूला वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होगा, one by three, one by three pi R square H हो जाएगा। और इसका रेडियस जो मान लेते हैं कैपिटल आर मान लेते हैं स्पेयर का, तो ये हो जाएगा four by three, four by three pi R cube हो जाएगा, कैपिटल आर का क्यूब हो जाएगा। तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा। आर स्क्वायर की जगह पे हम क्या रखेंगे, आर के जगह पे 2.1 का स्क्वायर रखेंगे, 2.1 का स्क्वायर रखेंगे, इंटू एच, एच क्या रखेंगे, 8.4 रखेंगे, एट पॉइंट फोर रखेंगे। अब यहाँ से हम क्या फोर, फोर इंटू क्या हो जाएगा, आर क्यूब हो जाएगा। तो ए आ जाएगा क्या, इक्कीस चौक चौरासी, ए आ जाएगा टू पॉइंट वन से आपका कट जाएगा, ठीक है। तो आर क्यूब बराबर, आर क्यूब बराबर आपका आ जाएगा टू पॉइंट वन का होल क्यूब, टू पॉइंट वन का होल क्यूब, क्यूब से क्यूब क्या हो जाएगा cancel, are is equal to आपका क्या आ जाएगा टू पॉइंट वन सेंटीमीटर, कहीं दिखा आपका दिख गया, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। सिक्सटी सेवन का आपका आंसर टू पॉइंट वन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस तरह से आप बना सकते थे, कितना इजी से बन सकता था वो देख ले। कैलकुलेशन पे आपको इस पे कमांड होना चाहिए, कैलकुलेशन कितना आता है ये चैप्टर आपको बता देता है, बस फार्मूला सेटअप करो और कैलकुलेशन करने आता तो ये आप बना लोगे इजी से। तो अब आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट। तो देखो सिक्सटी एट बोलता है the volume of hemisphere is nineteen thousand four hundred four centimetre square, total surface area of hemisphere. तो टोटल Surface Area हेमिस्फेयर का टोटल Surface Area क्या होगा वो निकालना है। तो volume of hemisphere, volume of hemisphere क्या हो जाएगा भाई, आपका हो जाएगा two by three, two by three pi r cube is equal to क्या लिखोगे यहाँ से, is equal to nineteen, nineteen four zero four लिखेंगे। अब ये आपका आ गया, आपका जो आपका टू बाई थ्री इंटू क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू बाई सेवन होगा, इंटू क्या हो जाएगा आर क्यूब होगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा nineteen four zero जी फोर जीरो फोर हो जाएगा, ठीक। आगे जो होगा आर क्यूब बराबर, आर क्यूब बराबर हो जाएगा nineteen four zero four, four zero four into, into seven into क्या हो जाएगा इंटू थ्री होगा, बाय, बाय आपका आ जाएगा टू इंटू क्या आ जाएगा ट्वेंटी टू। ये टू से कटेगा, टू से कटेगा, देखो कैसे कटेगा, आठ दूनी सोलह, फिर ये आपका क्या सेवन फोर्टी जा, फिर ये जीरो एट टू, ठीक है, ये आपका कट गया। ये आपका क्या दो से फिर कटेगा, ये ग्यारह बार में, और ये आपका जो कटेगा दो से आपका क्या आ जाएगा फोर होगा, फोर होगा, यहाँ पे थ्री होगा, फोर थ्री, ठीक है, फोर थ्री आपका ये क्या हो जाएगा जीरो होगा, वन होगा। आपको काटना है इलेवन से कटेगा क्या, ये आपका इलेवन से कटेगा क्या, ये आपका इलेवन से कटेगा, तो ये हम काटते हैं इलेवन थ्री जा, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, तो यहाँ दस बचा, फिर आपके नौ बार में, फिर आपके क्या हो जाएंगे आपके नौ और एक, ये तीन सौ इक्यानवे आएगा, तीन सौ इक्यानवे आएगा, तो ये आपका कितना तीन सौ इक्यानवे आएगा। तो आर क्यूब बराबर यहाँ से आप लिख सकते हो क्या उनचास इंटू नौ, उनचास इंटू नौ, तीन सौ इक्यानवे को हम लिख सकते हैं उनचास इंटू नौ, देखो आपका तीन सौ इक्यानवे आ जाएगा, उनचास इंटू नौ आ रहा है देखो, नौ नौ इक्यासी, बाकी बाकियात आठ, आठ, तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा, आपका आ जाएगा नौ चौक छत्तीस और आठ, तीन सौ इक्यानवे आया ना, तीन सौ इक्यानवे आया, तीन सौ इक्यानवे आया। सिक्सटी फोर का कैलकुलेशन करना है, कैलकुलेशन करना है भाई, कैलकुलेशन करना है। सिक्सटी नाइन का volume of, sorry sixty eight का बना रहे, तो आपका ये आना क्या वॉल्यूम, टोटल Surface Area निकालना पहले तो आर क्यूब तो निकाल ले, आर क्यूब, आर तो निकाल रहे रेडियस, तो रेडियस आपका जो आ रहा है हम यहाँ पे गलत काटे हैं, ठीक है, ये यहाँ पे हम गलत कैलकुलेशन किए हैं। देखो यहाँ पे हम गलत किए हैं, क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे आपका आठ दूनी सोलह, चौंतीस हो गया, चौंतीस आ गया ना, तो ये यहाँ पे नौ आएगा, नौ, यहाँ पे नाइन आएगा भाई, नाइन आएगा, नाइन आएगा तो अठारह आपके यहाँ से काटना है। फिर यहाँ पे नाइन आएगा तो यहाँ पे आपका क्या, यहाँ पे आपका जो नाइन आ गया तो यहाँ पे आप टू से काट रहे थे ना नाइन, तो यहाँ पे फोर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर, फोर एट, ठीक। एक काट के देखना, आपका कैलकुलेशन करके देखना, आपके जो आएँगे वो आपका ट्वेंटी वन का क्यूब आएगा। तो आर is equal to यहाँ पे आपका जो हो जाएगा ट्वेंटी वन सेंटीमीटर हो जाएगा सर, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर आपके हो जाएँगे। आर आपका ट्वेंटी वन सेंटीमीटर होगा तो आर आपका ट्वेंटी वन सेंटीमीटर होगा। देखो यहाँ पे हम कैलकुलेशन गलती किए थे इसमें, ठीक है, तो आर आपका ट्वेंटी वन सेंटीमीटर होगा तो टोटल Surface Area आपके जो हो जाएँगे किसका, हेमिस्फेयर का, वो क्या हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा।
Three pi R square हो जाएगा तो three into twenty two by seven into क्या हो जाएगा, twenty one into twenty one. तो ये ट्वेंटी वन से थ्री बार में कैंसिल हो गया। आप जब मल्टीप्लाई करोगे इसको तो मल्टीप्लाई करने के बाद आपका जो आएगा सर वो इतना आएगा, total surface area of hemisphere forty one, forty one hundred fifty eight centimetre square आ जाएगा। कोई दिखा, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो आपको क्या कैलकुलेशन ध्यान से करना है इसका, अगर कैलकुलेशन ध्यान से कर लिए तो ए आप बना लोगे, ठीक है। अब चलते हैं आगे कि surface area of sphere is one fifty four centimetre square. Surface area आपका दे दिया स्फीयर का, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होगा वो निकालना है। तो स्फीयर का Surface Area, इसके टोटल Surface Area आपका दिया हुआ है, surface area of sphere, sphere क्या हो जाएगा आपके फोर पाई आर स्क्वायर होगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा। अब आता है surface area is equal to कितना, वन फिफ्टी फोर दिया हुआ है, ठीक। तो यहाँ से आपका four into twenty two by seven into into radius तो निकालना है, रेडियस तो निकालना है भाई, रेडियस तो निकालना है, वन फिफ्टी फोर हो जाएगा। अब यहाँ से देखो बाईस सत्ते हो जाएगा आपका, बाईस सत्ते एक सौ चौवन, तो R square is equal to क्या हो जाएगा आपका सेवन का स्क्वायर बाई टू का स्क्वायर। तो यहाँ से आर आपका क्या हो जाएगा सेवन बाई टू होगा, आर क्या हो जाएगा सेवन बाई टू होंगे आपके, सेवन बाई टू सेंटीमीटर हो जाएगा। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर निकालना है, क्या होता है four by three, four by three pi R cube होता है। तो यहाँ से लिखेंगे four by three, four by three into twenty two by seven, twenty two by seven into R cube, R की जगह पे क्या रखेंगे सेवन बाई टू, तो seven by two into seven by two into seven by two रखेंगे, ठीक है। तो सेवन से सेवन आपका क्या हो गया, कट खलास हो गया। आपके टू से टू टू जा फोर हो गए, टू से टू कैंसिल, फिर टू एलेवन जा ए हो गया। मीन्स कि आपके ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर सत्ते ये सात सत्ते उनचास, बाकी चार, सात सत्ते उनचास और चार कितना हो जाएगा तिरपन, पाँच सौ तिरपन, पाँच सौ तिरपन बाय क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। तो इससे आप निकालोगे तो डिवाइड करोगे तो आपके जो आ जाएँगे ऑप्शन सिक्सटी नाइन का ऑप्शन हो जाएगा ए हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। मीन्स कि इसको आप डिवाइड करके देखोगे five, five hundred thirty nine, तो इसको जब सॉल्व करोगे तो one seventy nine two is two two by three हो जाएगा, one seventy nine whole two by three हो जाएगा, one seventy nine whole two by three हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या आ गया ए आ जाएगा। तो ये भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी बोलता है total surface area of hemisphere of radius seven centimetre, कि टोटल Surface Area आपका हेमिस्फीयर क्या होगा जिसका रेडियस दे दिया गया। रेडियस क्या दे दिया गया, total surface area. Total surface area क्या होता है, टोटल Surface Area होता है थ्री पाई आर स्क्वायर.
हेमिस्फेयर का थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, तो आपके रेडियस दे दिए गए, तो three into twenty two by seven, twenty two by seven into R square, तो आर कितना है, आर आपका सेवन है, तो सेवन इंटू सेवन हो जाएगा। तो सेवन से सेवन आपका क्या हो गया, खलास, बाईस तिया, बाईस तिया क्या हो गया, छियासठ, छियासठ सेवन जा, सात दूनी बयालीस के बाकी आठ दो, सात छः बयालीस और चार क्या हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा, चार सौ बासठ कहीं दिख रहा है। Total surface, total surface area of hemisphere, तो आपका ये पाई रहने दो, पाई ही पूछा, पाई में पूछा ना, तो पाई रहने दो, सात सौ उनचास, उनचास तिया क्या हो जाएगा, उनचास तिया नौ तिया सत्ताईस के साथ बाकी हाथ दो, चार तिया बारह, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस पाई कहीं दिखा आपका दिख गया, ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि आपका पाई में ही पूछा तो पाई रहने दो, तो आपको उनचास क्या हो जाएगा, आपके एक सौ सैंतालीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ऑप्शन सी आ गया। तो सेवेंटी का भी आपका बहुत ईजी क्वेश्चन था, सिक्सटी नाइन भी ईजी था और आपका सिक्सटी एट भी बहुत ईजी था, तो ये आप इस तरह से बना सकते हैं। फिर आगे बोलता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन बोलता है, सेवेंटी वन आपका बोलता है कि the circular end of bucket are ready are of radii, जो सर्कुलर एंड है बकेट का वो रेडियस उसका दिया हुआ क्या है थर्टी फाइव सेंटीमीटर और आपका फोर्टीन सेंटीमीटर, और हाइट आपका दिया हुआ कितना फोर्टी सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो आपके वॉल्यूम ऑफ आपका बकेट क्या होगा, तो वॉल्यूम आपका फ्रस्टम का फार्मूला यूज करना है, किसका, फ्रस्टम का फार्मूला यूज करना है। तो ये आपको मानो कि बाल्टी बकेट दिया हुआ है, तो बकेट का कैपिटल आर दे दिया, कितना कैपिटल आर दे दिया आप थर्टी फाइव सेंटीमीटर, और आपका स्मॉल are कितना दे दिया हुआ आपका फोर्टीन सेंटीमीटर दे दिया हुआ है, और आपका एच जो है हाइट ऑफ बकेट कितना दे दिया हुआ है फोर्टी सेंटीमीटर दे दिया हुआ है। तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम या बकेट, वॉल्यूम ऑफ बकेट क्या होता है one by three, one by three pi H, pi H into R square, capital R square plus small R square plus capital R into small R, यही होता है ना फार्मूला। आप क्या करो वैल्यू रखो, वन बाई थ्री पाई का क्या हो जाएगा twenty two by seven, twenty two by seven, H कितना है फोर्टी, फोर्टी बाई क्या हो जाएगा थर्टी फाइव का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा आर का फोर्टीन स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा आर इंटू आर, तो थर्टी फाइव इंटू क्या हो जाएगा फोर्टीन हो जाएगा। ठीक, इतना सॉल्व करने के बाद आपको क्या करना है, आगे आगे जो करना है आगे आपको सॉल्व करना है। आप यहाँ से थर्टी फाइव का स्क्वायर बताओगे, थर्टी फाइव स्क्वायर क्या होता है, फोर्टीन का स्क्वायर लिखोगे, फिर थर्टी फाइव इंटू फोर्टी, फिर तीनों क्या करोगे जोड़ोगे, जोड़ोगे फिर इंटू क्या लिखोगे फोर्टी रखोगे, फिर इंटू क्या करोगे ट्वेंटी टू बाई सेवन रखोगे यहाँ पे, फिर क्या रखोगे इंटू वन बाई थ्री रखोगे। इसको जो सॉल्व करने के बाद आएगा वो आपका आठ अस्सी हज़ार अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। अस्सी हज़ार मीन्स की एटी थाउजेंड एटी सेंटीमीटर आपका क्यूब आ जाएगा। आपके जो Volume आएंगे, Volume ऑफ बकेट वो कितना हो जाएगा, eighty thousand eighty centimetre cube. Option क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा सेवेंटी वन का। सॉल्व करने के बाद आप देख लेना, ठीक है। और इसके बाद आगे आप चलते हैं, क्या बोलते हैं, if the radii of ends of a bucket are, कि बकेट का रेडियाई आपको बता दिया गया फाइव सेंटीमीटर और फिफ्टीन सेंटीमीटर, इसका हाइट जो है वो आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है, तो उसका Surface Area क्या होगा। Surface Area बोल दिया है तो टोटल Surface Area क्या होंगे वो आपका निकालना है, ठीक। तो टोटल Surface Area हमें निकालना है। तो बकेट का ये मान लो बकेट है, फ्रस्टम है, कैसा शेप होता है फ्रस्टम का, तो कैपिटल आर उसका जो दिया हुआ है आपके क्या दिए हुए हैं पंद्रह सेंटीमीटर, और स्मॉल are जो दिया हुआ है कितना दिया हुआ है आपके, आपके फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है। हाइट जो दिया हुआ है भाई, हाइट, हाइट जो दिया हुआ है बकेट का कितना दिया हुआ है आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर दिया हुआ है। अब क्या सैलेंट हाइट तो निकालना पड़ेगा ना कर्व Surface Area निकालने के लिए। टोटल Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर, ठीक है, आपका क्या होता है पाई आर, ठीक है, क्या होता है pi R L plus R होता है, pi R whole bracket L plus R होता है total surface area of bucket. तो वहां से यूज करने के लिए जो होते हैं, ठीक है, बकेट का फॉर्मूला हम गलत बोले, क्या होगा, क्या होगा, ठीक है, क्या होगा आपके जो एरिया हो जाएंगे पाई हो जाएगा, pi L whole bracket R plus R plus R square होता है, R square plus R square होता है, आर प्लस आर होता है और आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो एक सरफेस उसमें क्या होगा, खाली होगा। Surface Area निकालने बोला है ना, तो इसका इंपॉर्टेंट बहुत है कि ये जो ऊपर वाला होगा ये क्या ओपन रहेगा, बकेट का ओपन रहता है ना, तो A area plus curve surface area, तो इसका ध्यान रखना क्या लिखना है। तो पहले सैलेंट हाइट निकाल ले रहे हैं, तो सैलेंट हाइट निकालने के लिए क्या हो जाएगा, अंडर रूट, अंडर रूट क्या हो जाएगा, H square, H square plus, plus क्या हो जाएगा, R minus, R minus capital R minus small R का होल स्क्वायर। अब यहाँ से लिखते हैं तो अंडर रूट क्या हो जाएगा, अंडर रूट आपका क्या ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, ट्वेंटी फोर का square plus R minus R क्या हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस फाइव का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपके क्या आ जाएंगे, ए आपके पाँच सौ छिहत्तर आएगा और दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दस का स्क्वायर आपका हंड्रेड आएगा। मीन्स कि यहाँ से आपके क्या छः सौ छिहत्तर आएगा। अच्छा, छः, छः सौ छिहत्तर किसका होता है, छब्बीस का स्क्वायर रूट होता है, ठीक है। छः सौ छिहत्तर किसका स्क्वायर रूट होता है, छब्बीस का। तो क्या हो जाएगा सैलेंट हाइट आपका ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर आ जाएंगे। तो आपके ए ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर आया। आप Surface Area ऑफ बकेट निकालना है, Surface Area ऑफ बकेट, तो Surface Area ऑफ बकेट आपका क्या होता है, देखो ये आपका टॉप वाला क्या ओपन रहेगा, ये तो ओपन रहेगा, बकेट ओपन रहेगा, देख रहे हैं, एक कर्व सरफेस हो गया, एक कर्व सरफेस और आपका ए वाला नीचे वाला बेस, यही तो निकालना है। तो यहाँ पे हो जाएगा curve surface area, curve surface area of bucket क्या हो जाएगा, curve surface area of bucket plus base, base of bucket, area of base, area of a small base, a small base of bucket, यही होगा ना। तो आपके जो कर्व Surface Area क्या हो जाएगा, pi L R plus R होगा, pi L R plus R होगा, प्लस ये क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ स्मॉल बेस का जो पाई आर स्क्वायर होगा, यही हो गया। आप पाई कितना, पाई के फॉर्म में है क्या, नहीं, पाई के फॉर्म में आपका नहीं है, किसके फॉर्म में है आपको निकालना पड़ेगा। तो twenty two by seven into L कितना आया, 26 आया, आपके आर कैपिटल आर कितना है 15, प्लस क्या हो जाएगा स्मॉल आर 5 है, plus twenty two by seven, twenty two by seven into R square क्या हो जाएगा, 5 का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, twenty two by seven common आ जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा आपके ब्रैकेट, ब्रैकेट में क्या हो जाएगा 26 इंटू क्या हो जाएगा आपके 20 हो जाएँगे, प्लस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा आपका 25। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा twenty two by seven into, into आपका क्या हो जाएगा ये जीरो, छः दूनी बारह के दो बाकी हाथ एक, चार और एक पाँच, छब्बीस, ये आपका पाँच सौ बीस प्लस पच्चीस हो जाएगा। यहाँ से आगे जब निकालोगे twenty two by seven into आपका हो जाएगा क्या 545 हो जाएगा। आप इसको सॉल्व करेंगे, आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा भाई, आपका जो आंसर आएगा किसका, Surface Area जो निकाल रहे हो बकेट का, वो जो Surface Area आपका आंसर आ जाएगा 72 का, वो आपका आ जाएगा। इसको सॉल्व करने के बाद आपका जो आएगा कितना 1711.3 आ जाएगा सेंटीमीटर, क्या हो जाएगा स्क्वायर। कोई आपका दिख रहा है ऑप्शन बी दिख रहा है, बी आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हो। समझ में आया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि a circus tent is cylindrical to a height of 4 centimetre. एक क्या है सर्कस टेंट है, पहले क्या है सिलेंड्रिकल है, पहले क्या है सिलेंड्रिकल है, पहले सिलेंड्रिकल फॉर्म में है। फिर इसके एभव में क्या कर दिया गया, एभव में जो कर दिया गया कोन लगा दिया, एभव में क्या कर दिया गया कोन लगा दिया गया, एभव में कोन लगा दिया गया, तो इसके एभव में कोन लगा दिए गए, ठीक है। If its diameter is 105 metre, अगर उसका डायमीटर कितना दिया हुआ है 105 सेंटीमीटर मीटर दिया हुआ है, मीटर में है, तो it's salient height, salient height आपका दे दिया गया कोनिकल का कितना, कितना दे दिया हुआ है आपके 40 मीटर दिए हुए। तो the total, the total area of canvas required, तो टोटल एरिया क्या होगा वो हमें निकालना है। तो कर्व सरफेस देखो, इसका भी कर्व सरफेस, तो कर्व सरफेस इसका कर्व सरफेस ही निकालना ना, वो यहाँ तो कपड़ा तो नहीं लगाना है, इसमें लगाना है कपड़ा, कपड़ा ये कर्व Surface Area of cone में लगाना है और आपका किसका कर्व सरफेस किसका लगाना है, ये आपका सिलेंडर के कर्व सरफेस में। तो उसके अंदर तो थोड़े लगाना है कपड़ा, ये तो खुला रहेगा, खाली कर्व पे सिलेंड्रिकल के कर्व सरफेस में और आपका कोन के कर्व सरफेस में लगाना है। तो आपका यहाँ बोला गया सिलेंड्रिकल हाइट जो है, सिलेंड्रिकल हाइट जो है, ठीक है, तो सिलेंड्रिकल हाइट आपका क्या दे दिया है, फोर सेंटीमीटर, मान लेते हैं फोर सेंटीमीटर आपका दे दिया, फोर मीटर दे दिया गया। डायमीटर जो दिया हुआ कितना दिया हुआ है भाई, डायमीटर जो दे दिया दोनों का तो सेम है, डायमीटर कितना वन हंड्रेड फाइव मीटर होगा ये दिया हुआ है। तो आपके जो रेडियस हो जाएंगे क्या हो जाएंगे आपके वन हंड्रेड फाइव बाई क्या हो जाएगा टू मीटर हो जाएगा। आपका salient height, salient height easily दे दिया है, सैलेंट हाइट दे दिया है, आपका कौन का सैलेंट हाइट दे दिया, कितना दे दिया है, एल बराबर आपका फोर्टी मीटर दे दिया है। तो आपके क्या हो जाएंगे टोटल एरिया ऑफ कन्वास, जो टोटल एरिया ऑफ कन्वास हो जाएगा, एरिया ऑफ कन्वास वो क्या हो जाएगा, canvas is equal to curve surface, curve surface area किसका, सिलेंडर का, प्लस क्या हो जाएगा Curve Surface Area किसका, कोन का। ये दोनों जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा, टोटल एरिया ऑफ कन्वास हो जाएगा, क्योंकि ये इसमें कर्व में लगाएंगे कपड़ा और ऊपर वाला में कोन वाला में जो कर्व सरफेस है उसी में खाली कपड़ा लगाएंगे। तो क्या हो जाएगा curve surface area of cylinder two pi R H और इसका क्या हो जाएगा पाई आर एल हो जाएगा। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा पाई आर एल। तो यहाँ से लिखेंगे two into twenty two by seven into R कितना हो जाएगा one hundred five by two हो जाएगा, इंटू एच, एच कितना है आपका फोर है, प्लस पाई कितना है, फिर पाई, पाई का वैल्यू क्या होता है twenty two by seven into R, R तो वही है कितना one hundred five by two into क्या सैलेंट हाइट कितना है आपका फोर्टी दिया हुआ है तो फोर्टी दे दो। ये दो बार में क्या हो जाएगा ग्यारह कट गया, फिर ये दो बार में क्या हो जाएगा दो कैंसिल हो गया, सात एक कटेगा, सात एक बार में पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच कटा। आप देखो पंद्रह, पंद्रह कटा, ठीक, ये आपका दो, आप बाईस पंद्रह कॉमन आ रहा है, बाईस इंटू पंद्रह कॉमन ले लो। ब्रैकेट में क्या बचा यहाँ पे कुछ नहीं बचा, यहाँ पे फोर बचा प्लस इधर क्या बचा ट्वेंटी बचा। अब क्या बचा इज इक्वल टू, तो आपके यहाँ पे जो होंगे तीन सौ तीस, तीन सौ तीस इंटू तीन सौ तीस इंटू क्या हो जाएगा आपके ट्वेंटी फोर हो जाएंगे। आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो इसको मल्टीप्लाई करने पे आपका क्या आ जाएगा सेवेंटी थ्री का ऑप्शन आपके मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आ जाएगा सेवन नाइन टू जीरो, आपके क्या आ जाएंगे मीटर स्क्वायर हो जाएंगे। जो टोटल कन्वास आपका रिक्वायर्ड होगा कितना उन-, उनासी सौ बीस मीटर स्क्वायर की जरूरत पड़ेगा टोटल कन्वास, क्योंकि Curve Surface Area आप किसका सिलेंडर का और कोन का ही तो निकालना था, उसी में तो कपड़ा पहनाना है लगाना है। तो ये आपको समझ में आ गया। आप चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर।
74 बोलता है क्या, मैच दी फॉलोइंग। ये क्या है, मैच दी फॉलोइंग, ए आंसर है आपका क्या, मैच दी फॉलोइंग है, आप इसे मिलाना है। तो ए क्या बोलता है हम बता देते हैं, आप देखना निकाल के ए आपको निकालना है, ठीक। ये सब आप बनाए होंगे, आपके करेक्ट आंसर यहाँ पे लिखना है, ठीक। क्या बोलता है पहला कि ए आपके घर पे छोड़े, ये आप बना के देखना, अगर इजीली से आप बना के कोशिश करना मैच दी कॉलम। 74, 75 ये आपको घर पे बनाना है, अगर नहीं बना तो आप पूछ सकते हो। अब आता है एसर्शन एंड रीजन टाइप, कि ये आपका जो आपका बोला कि each question consist of two statement, इसमें नेमली एक एसर्शन दिया हुआ है, एक रीजन दिया हुआ है, आपको करेक्ट आंसर सेलेक्ट करना है यूजिंग कोड। क्या पहला में बोला कि दोनों एसर्शन और रीजन आपका सही है, और ठीक है, और रीजन जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, एसर्शन का। फिर बी में बोला कि रीजन और आपका एसर्शन दोनों सही है, लेकिन उसमें रीजन जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है एसर्शन का। सी नंबर बोल रहा है कि एसर्शन आपका सही होगा और रीजन आपका फॉल्स है। डी नंबर आपका क्या है, एसर्शन आपका फॉल्स है और रीजन सही है, ये आपको देखना। तो क्वेश्चन नंबर 76 में बोलता है क्या, 76 में आपका बोलता है, ठीक है, तो आपके बोलते क्या एसर्शन में देखो कि if the radii of circular ends, if the radii of circular ends of a bucket 24 centimetre high are 15 centimetre and 5 centimetre respectively, then the surface area of bucket is, तो आपका जो Surface Area ऑफ बकेट है वो 545 पाई होगा क्या, आपको निकाल के दिखना है। तो आपके आप निकालते हैं, देखो क्या होता है कि बकेट का जो दिया हुआ है, बकेट इस तरह के होते हैं, तो बकेट का जो ओपन ऊपर वाला जो एरिया होता है, बिग वाला जो बेस सर्कल, वो क्या होता है, ओपन होता है। और ये वाला जो होता है ये आपके कर्व सरफेस और एरिया ऑफ सर्कल, यही आपका क्या हो जाएगा, Surface Area, ठीक है, Surface Area, ठीक। तो Surface Area हम निकालते हैं किसका, बकेट का, क्या हो जाएगा, curve surface area of bucket plus area of smaller base, area of small base, यही हो जाएगा ना। तो यहाँ से आपका कर्व Surface Area क्या हो जाएगा आपका पाई आर, तो एल तो हमें निकालना पड़ेगा सर, यहाँ तो एल तो हमें निकालना पड़ेगा। तो एल हमें निकालने के लिए क्या होगा formula, L silent height under root H square plus R minus R का होल स्क्वायर, यही होता है ना। तो यहाँ पे डालो, एच कितना है आपका, एच आपका 24 है, 24 का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, प्लस आर कितना है, पंद्रह है, पंद्रह माइनस क्या हो जाएगा, स्मॉल आर कितना है, फाइव है, होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपके क्या हो जाएँगे, पाँच सौ छिहत्तर प्लस क्या हो जाएगा, हंड्रेड, टेन का स्क्वायर हंड्रेड। यहाँ से अगर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, छः सौ छिहत्तर आएगा, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स आएगा। ये किसका स्क्वायर रूट होता है, ये आपका ट्वेंटी सिक्स का होता है। तो सैलेंट हाइट आपका कितना, ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर आ गया। अब आगे क्या हुआ, कर्व Surface Area क्या हो जाएगा, pi L R plus R bucket का plus area of a small circle जो बेस है उसका, तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएँगे। पाई के फॉर्म में निकालना है ना, तो देखो निकाल के पाई छोड़ो इसी तरह इंटू ट्वेंटी सिक्स, फिर क्या हो जाएगा इंटू आपके जो है ट्वेंटी सिक्स क्या हो जाएगा आपके आर प्लस आर, क्या है आर प्लस आर, देखो आर प्लस आर कितना है, फिफ्टीन प्लस पाँच हो जाएगा, दो radii plus pi R square, pi pi रहने दो, आर स्मॉल आर कितना है फाइव सेंटीमीटर, ये स्मॉल रेडियस कितना है फाइव सेंटीमीटर, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये आपके पाई क्या हो जाएगा, कॉमन ले लो भाई, पाई कॉमन हो गया तो ट्वेंटी सिक्स इंटू क्या हो जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। यहाँ से जब निकालोगे तो पाई क्या हो जाएगा, पाई आपके ए हो जाएँगे पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस प्लस पच्चीस होगा। यहाँ से जब निकालोगे तो क्या हो जाएगा पाँच सौ पैंतालीस पाई आ गया, फाइव हंड्रेड फोर्टी फाइव पाई आ जाएगा, वो क्या सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो आपकी जो Surface Area है बकेट का वो क्या सही है। तो मीन्स कि असर्शन आपका क्या हो गया, ट्रू हो गया सर। तो असर्शन ट्रू हो गया। If the radii of circular ends of frustum of a cone are R and R, अगर रेडियस रेडियाई आपका सर्कुलर आपका क्या फ्रस्टम का दे दिया गया है, सर्कुलर एंड्स का आर और आर और रिस्पेक्टिवली एंड इसका हाइट दे दिया गया है, ये दे दिया गया है हाइट इज एच, तो ये Surface Area जो उसका Surface Area जो होता है क्या होता है, pi R square plus R square A L, ये आपका जो होता है सही है। तो आपका जो इसका रीजन भी सही है और इसका क्या एसर्शन भी सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो ए आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। तो सेवेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएँगे।
ठीक है, तो ये क्या करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। अब चलते हैं आगे। आगे क्वेश्चन नंबर बोलता है twenty seventy seven. Seventy seven बोलता है क्या, a hemisphere, a hemisphere of radius seven centimetre is to be painted outside on the surface. उसके आउटसाइड में सरफेस में क्या करना है, पेंट करना है। एक हेमिस्फेयर है, मानो ये हेमिस्फेयर हो गया, ये हेमिस्फेयर हो गया, तो हेमिस्फेयर के आउटसाइड में क्या करना है, पेंट करना है। सिर्फ क्या, outside on the surface, surface के आउटसाइड में, सरफेस के, ठीक है, उसके सरफेस के आउटसाइड में क्या करना है, पेंट करना है। कितना रेडियस जो दिया हुआ है, सेवन सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो total cost of the paint, तो total cost of the paint क्या, पेंट का जो टोटल कॉस्ट है वो पाँच रुपये पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसका twenty hundred, twenty three hundred पड़ रहा है। तो टोटल Surface Area, तो कर्व Surface Area क्या करेंगे, सरफेस जो है आउटसाइड पेंट कर रहे हैं, क्या हेमिस्फेयर का, तो हेमिस्फेयर का आउटसाइड पेंट कर रहे हैं, तो उसके आउटसाइड में पेंट कर रहे हैं, तो ये क्या आपका हेमिस्फेयर पूरा टोटल Surface Area क्या हो जाएगा, total surface area of hemisphere आपका हो जाएगा three pi r square, three pi r square होगा। तो थ्री पाई आर स्क्वायर, तो three into three into pi, pi को क्या लिखेंगे, ट्वेंटी टू बाई सेवन लिखेंगे, इंटू इंटू क्या आपका आर जो है सेवन इंटू सेवन हो जाएगा, तो सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, बाईस तिया छियासठ, छियासठ इंटू सेवन, यहाँ से आपके क्या हो जाएंगे, आपके सात सौ दशक बयालीस के दो, बाकी हाथ चार, चार सौ बासठ आपका आ रहा है। तो चार सौ बासठ आ रहा है, तो आपके क्या सेंटीमीटर टोटल Surface Area जो है किसका, हेमिस्फेयर का कितना आपका चार सौ बासठ सेंटीमीटर स्क्वायर निकल गए। आप क्या बोल रहा है कि एक जो एक सेंटीमीटर स्क्वायर का कितना पेंट लग रहा है, रुपीज पाँच रुपया लग रहा है, तो चार सौ बासठ का कितना लगेगा, चार सौ बासठ सेंटीमीटर स्क्वायर का क्या पाँच इंटू चार सौ बासठ हो जाएंगे। तो ये आपके जो होंगे तो वो आपके जो रुपीज क्या हो जाएगा, जीरो, पाँच दूनी दस के जीरो बाकी है एक, छः पच्चीस तीस और एक इकतीस के एक बाकी है तीन, पाँच चौक बीस और एक तीन कितना हो जाएगा, ये आपका तेईस सौ दस। तो आपके कितना तेईस सौ दस रुपये लग रहा है, लेकिन आपका क्या है तेईस सौ रुपये दिया हुआ है, तो एसर्शन आपका क्या हो गया, फॉल्स हो गया, एसर्शन फॉल्स हो गया। लेकिन टोटल सरफेस आपका जो टोटल Surface Area होना चाहिए, total surface area of a hemisphere क्या हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर. तो ये आपका एसर्शन सही है, एसर्शन गलत है और रीजन सही है, तो मतलब आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। आपके 77 के ऑप्शन क्या हो जाएंगे, डी हो जाएगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट 78। 78 बोलता है कि the number of coins, 1.75 centimetre in diameter and 2 mm thick from a melted cube. किससे? आपका जो मेल्टेड क्यूब कितना है, 10 सेंटीमीटर, 5.5 लेंथ ब्रेथ हाइट दे दिया गया क्यूबाइड का। एक क्यूबाइड है, उससे क्या किया जाता है, आपका एक मेटल क्यूबाइड है, उससे आपका क्या किया जाता है, आपका क्वाइन बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है, क्वाइन बनाया जाता है। तो क्वाइन जो बनाया जाता है वो सिलेंड्रिकल फॉर्म में, जिसका जो डायमीटर है वो 1.75 सेंटीमीटर है और आपका जो थिक है, मोटाई है, उसका हाइट जो है टू एम एम है। तो टू एम एम है, पहले क्या जो height of, height of cylinder कितना है, टू एम एम। तो इसको किसमें चेंज करेंगे, सेंटीमीटर में। तो क्या हो जाएगा, टू बाई टेन, टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर में चेंज हो जाएगा। टू बाई टेन सेंटीमीटर हो गया, मतलब आपका जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर हो गया। आपके डायमीटर जो दिए हुए हैं सिलेंडर के, आपके डायमीटर दिए हुए हैं सिलेंडर के क्या 1.75 दिया हुआ सेंटीमीटर। इसको चेंज करेंगे किसमें, आपको चेंज करना है रेडियस में। तो रेडियस में चेंज करने में क्या हो जाएगा, 1.75 बाय टू हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये आपका सेंटीमीटर में हो गया। तो क्वाइन का आपका क्या पता चल गया, क्वाइन जो है सिलेंड्रिकल फॉर्म में है, जिसका हाइट पता है, रेडियस पता है, क्यूबाइड पता है, क्यूबाइड जो है क्यूबाइड का आपका डायमेंशन पता है। तो नंबर ऑफ क्वाइंस निकालना है ना, नंबर ऑफ क्वाइंस किससे मेल्ट करके बनाया जाता है, नंबर ऑफ क्वाइंस बराबर क्या हो जाएगा आपके volume of cuboid, volume of cuboid by volume of cylinder, cylinder या क्वाइन, वॉल्यूम ऑफ क्या हो जाएगा, क्वाइन हो जाएगा। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर जो होता है क्या होता है, ten into ten into five point, length into breadth into height होता है। तो ten into five point five into three point five हो जाएगा। बाय, बाय जो होगा, बाय आपका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो पाई आर स्क्वायर एच की जगह पे क्या रखेंगे, आप रखोगे twenty two by seven into, into R square की जगह पे क्या रखेंगे, वन पॉइंट सेवन फाइव का बाई टू का होल स्क्वायर। तो one point seven five, one point seven five by two into आपके क्या है, एच, एच कितना है भाई, जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर है। तो इसको आप सॉल्व करोगे, जब इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आपके, आपके जो आंसर आएँगे वो कितना आ जाएगा, आपका जो नंबर ऑफ कॉइन्स है कितना आ जाएगा, 400 आएगा। सॉल्व करके देखना, आपका जो डिवाइड करोगे तो कितना 400 आ जाएगा। तो एसर्शन आपका क्या हो गया, सही हो गया। इसको आप सॉल्व करोगे तो कितना नंबर ऑफ कॉइन जो आएँगे 400 आ जाएँगे, वो सही है। मीन्स कि यहाँ पे बोला volume of cylinder of a base R at height अगर ये है तो वॉल्यूम आपका होता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, pi R square cubic unit होता है, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड आपका एल बी एच होता है क्यूबिक यूनिट। ये दोनों एसर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, लेकिन करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है।
ठीक है, तो रीजन भी सही है और ये आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे रहा है, क्योंकि ये Volume को जब डिवाइड करते हैं तो क्या आपके नंबर ऑफ क्वाइंस आ जाते हैं, तो नंबर ऑफ क्वाइंस आ जाते हैं, तो ये आपका रीजन भी सही है, एसर्शन भी सही है, और रीजन का जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है वो क्या एसर्शन आपका जो रीजन है करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, एसर्शन का। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका 78 का ए आपके करेक्ट हो जाएंगे। क्या हो गया, देखो नंबर ऑफ आपके Volume ऑफ क्यूबाइट यही निकाले ना एल बी एच से, और Volume ऑफ आपके जो सिलेंडर निकाले पाई आर स्क्वायर एच से, आप दोनों का रेशियो निकाले डिवाइड किए तो आपको क्या नंबर ऑफ कॉइन्स निकल गए। तो ये आपका क्या रीजन भी सही है, एसर्शन भी सही है, और रीजन जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन किसका है, एसर्शन का। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपके करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79 का। 79 का आपका क्या बोलता है, 79 में आपका बोलता है सर क्या कि the Volume of two spheres, दो स्पेयर्स का Volume के रेशियो जो है twenty seven is to eight है, तो their surface area are in the ratio three is to two. तो Volume ऑफ स्पेयर क्या हो जाएगा, Volume of sphere S one, Volume of S one by Volume of S two, यही अभी निकाले थे, क्या हो जाता है आपके four by three pi R one cube, R one cube by four by three pi R two cube, यही होता ना, four, four by three pi से four by three pi cancel हो गया, आपका क्या बचा R one by R two का क्या बच गया, होल क्यूब बचा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू आपका ट्वेंटी सेवन बाई एट हो जाएगा। ये हो गया। आप देखो R one by R two का होल क्यूब, are to का होल क्यूब, क्यूब ए ट्वेंटी सेवन किसका है, थ्री का है, थ्री का क्यूब है, और आपका एट किसका है, टू का क्यूब है, तो ये आपका ए होल क्यूब हो जाएगा। तो क्यूब से क्यूब कैंसिल हो गया, R is to R two किसका है, थ्री इज टू टू है। Surface Area जब निकालेंगे तो Surface Area निकालते हैं, Surface Area of sphere one by Surface Area of sphere two, क्या हो जाएगा, four pi R one square, four pi R one square by four pi R two square, यही होगा, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल, मीन्स कि R one by R two का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। तो R one by R two कितना आया था, थ्री बाई टू आया था, थ्री बाई टू का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। मीन्स कि यहाँ से जो आएगा नाइन बाई फोर, मीन्स कि नाइन इज टू फोर आना चाहिए। Surface Area का जो रेशियो होगा वो नाइन इज टू फोर होगा। ये किसका है, थ्री इज टू टू क्या है, रेडियाई का रेशियो है, तो ये आपका क्या गलत, आपका जो एसर्शन है वो क्या हो गया, ये आपका फॉल्स हो गया। और आपका जो रीजन Volume ऑफ स्फीयर जो होता है four by three pi R cube होता है, और Surface Area ऑफ स्फीयर क्या होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर होते हैं। तो ये आपका रीजन सही है लेकिन एसर्शन क्या है, गलत है। आपका रीजन क्या है, सही है, एसर्शन गलत है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, एसर्शन आपका फॉल्स और रीजन क्या है, ट्रू है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी वाला आपका हो जाएंगे कि एसर्शन आपका फॉल्स है और रीजन आपका ट्रू है। ठीक, अब चलते हैं आगे।
आगे question number eighty, question number eighty क्या बोलता है देखो, क्वेश्चन नंबर 80 ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, ठीक है, Surface Area and Volume में ये लास्ट है कि द कर्व Surface Area होना चाहिए, कर्व Surface Area, ठीक है, वॉल्यूम गलत ले, of a cone of a base, cone, cone of a base radius 3 centimetre and height 4 centimetre is 15 pi centimetre square. तो कर्व Surface Area जो होगा भाई, कर्व Surface Area जो होगा, कर्व Surface Area, ठीक है, किसका आपका, किसका दिया हुआ है, कोन का, तो कोन बना लो। जो रेडियस आपका दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर दिया हुआ है और हाइट आपका दिया हुआ कितना, 4 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो सेलेंट हाइट आपका जो हो जाएगा, सेलेंट हाइट हो जाएगा H square plus R square, तो 4 स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, 3 स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से आपके क्या under root sixteen, under root sixteen plus क्या हो जाएगा, 9 हो जाएगा। तो यहाँ से आपके क्या हो जाएँगे, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव होगा सर, 25। तो अंडर रूट ट्वेंटी फाइव किसका होता है, 5 का स्क्वायर रूट होता है। आपका 25 किसका स्क्वायर रूट होता है, 5 का होता है। तो आपका जो सेलेंट हाइट आया वो 5 सेंटीमीटर आ गया। अब 5 सेंटीमीटर आया तो हम निकालते कर्व, कर्व Surface Area निकालने बोले ना, कर्व Surface Area of cone क्या होता है आपका, होता है पाई आर एल होता है सर, पाई आर एल होता है। तो पाई पाई रहने दो, आर आप क्या रखोगे, 3 रखोगे, 3 इंटू आप क्या, आप क्या सेलेंट हाइट कितना रखोगे, 5 रखोगे। तो आपका क्या आ गया, 15 पाई आ गया, 15 पाई, 15 पाई आ गया, 15 पाई हो जाएगा तो 15 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। मीन्स कि कर्व Surface Area आपका सही है, एसर्शन आपका सही है सर, एसर्शन आपका ट्रू है। तो आपका क्या, जो आपका रीजन है, जो रीजन है इसमें सर, रीजन क्या होना चाहिए, Surface Area, curve Surface Area का देना चाहिए था, लेकिन Surface Area, लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ, Volume ऑफ कोन दिया हुआ है। तो Volume ऑफ कोन आपका जो है वो गलत है। रीजन आपका क्या है, ये Volume ऑफ कोन दे दिया है फार्मूला। Volume ऑफ कोन क्या होता है आपका, one by three pi R square H होता है, यही होता है ना Volume ऑफ कोन का। तो वॉल्यूम आपका जो रीजन है वो क्या फॉल्स है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, assertion true and reason false हो जाएगा, ऑप्शन आपके सी हो जाएँगे। ऑप्शन क्या हो जाएँगे, सी हो जाएँगे। और इस तरह से हम सारा क्वेश्चन को बनाने के देखिए, ठीक है, आप इजीली से देखे सॉल्व किए, और अगर किन्हीं को, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें और please like share and subscribe जरूर करें। Thank you.